क्या आपका बच्चा दूद पीते ही उल्टी कर देता है या फिर आसानी से दूद नहीं पचाता तो ले आये डॉक्टर्स द्वारा बनाया हूपा फीडिंग पिलो WHO कहता है फीडिंग के समय और फीडिंग के बार भी शिशु को हमेशा रिक्लाइन पोजिशन में रखना चाहिए शिशु का सिर नीचे या सीधा रहता है तो दूद खाने की नली के रास्ते से मूँ में आ जाता है और बच्चा उल्टी करता है हूपा फीडिंग पिलो की खास दिजाइन वारा मा अपनी सुविधा से बच्चे को रिक्लाइन कर सकती है जिससे दूद पेट में नीचे की तरफ रहता है और आसानी से पच्चता है बच्चा खुश और तर्दुरूस्त दोनों हाथों में नवजाज शिशु को उठाने से दीड की हड़ी यानी स्पाइन को सपोर्ट नहीं मिलता इससे दीड की हड़ी जूकिया तूट भी सकती है हूपा फीडिंग पिलो स्पाइन को स्ट्रॉंग सपोर्ट देता है बच्चा सुरक्षित रहता है क्रेडल होल्ड, क्रॉस क्रेडल होल्ड, फुटबॉल होल्ड या फिर मा अपनी सुविधा के हिसाब से हूपा फीडिंग पिलो को होल्ड कर सकती है हूपा फीडिंग पिलो बहतरीन इंफिंट केरियर भी है अंदर हूँ या बाहर आपकी छोटी प्रिंसस भी बच्चे को बड़ी आसानी से उठा कर घूम सकती है नवजाद बेबी के पहले चार महिने के लिए अमेरिकन कंजूमर प्रोड़क्त नियमों द्वारा प्रमानित हूपा पिलो ने किया कमाल रिक्लाइन फीडिंग हो गई असान